हो रही थी। कुछ लोग ये सोचते थे कि अगर आईएनएलडी यहाँ पे हार जाती है तो सदा सदा के लिए ये ख़त्म हो जाएगी। उनके पारिवारिक मसले भी थे। एक परिवार ये चाहता था अभय सिंह चौटाला हारें तो इससे पीछा छूटे और इस विचारधारा के लोग उनके साथ फिर लग जाएं। आप जैसे पत्रकारों ने, छायाकारों ने ये बात कह भी दी थी कि लगता है कि कांग्रेस पार्टी इतना स्कोर नहीं कर सकेगी और वो आज चुनावी दंगल से बाहर नज़र आती है। परंतु वो फिर भी नहीं संभले। उनकी आपस की पार्टीबाजी की वजह से, एक दूसरे को नीचा दिखाने की वजह से, टांग खिंचाई होने की वजह से उनके उम्मीदवार की, कांग्रेस के उम्मीदवार की जमान जब्त होगी।
के बाद में जब अभय सिंह चौटाला से इस बारे में पूछा गया तो सीधा तौर पर कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया और हुड्डा पर निशाना साधते हुए कहा कि मैं हुड्डा से पूछूंगा कि उसने ये बात क्यों कही कि गोविंद कांडा और जो गोपाल कांडा वो मेरे दोस्त हैं।
कि आज पीडब्ल्यूडी के ठेकों में पहले से ही बुकिंग हो जाती है, बड़े घोटाले को अंजाम दिया जाता है। दो चार ठेकेदारों को ये ऐसी धमका देते हैं और कह देते हैं कि आपने तो दिखावा मात्र ही, केवल छलावा मात्र ही ई टेंडरिंग में हिस्सा लेना है, नहीं तो देना तो फलां आदमी को है। पहले से ही पैसे लेकर के बुक हो जाते हैं। जो लोग कहते थे कि ये मेरा चुनाव है मुख्यमंत्री जी, अगर आपका चुनाव है तो आप हार गए, आप उप मुख्यमंत्री बने क्यों बैठे हो, इस्तीफ़ा दे दो। और ये मान लो कि हरियाणा पर सरकारें जीतती हैं, जिनकी सत्ता होती है वही जीता करते हैं। बहुत ही दुर्भाग्य है कि हरियाणा में एक ऐसी सरकार है, दो उपचुनाव हुए, दोनों ही हार गई और फिर भी पीठ थपथपा रहे हैं। बात की रिजल्ट से उत्साहित होकर के तो जींद में आए थे श्रीमान जी, तो उनको पता लग गया होगा कि किसान आंदोलन कितना है कि नहीं है, थर्मामीटर लगा के देख लिया होगा।
Khas Haryana देखने वाले सारे दर्शकों ने सोनू बाली की राम राम। इस समय हमारे साथ में मौजूद हैं रामपाल माजरा जी। काफ़ी बातें हैं जो उनसे जानने की कोशिश करांगे, क्योंकि काफ़ी लंबा समय राजनीति में बिताया है तो इनका तजुर्बा कुछ अलग है। राम राम जी।
राम राम।
पहले तो दीपावली की हार्दिक बधाई जी।
आपको भी, प्रदेशवासियों और देशवासियों को दिल की गहराई से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देश का हर नागरिक समृद्ध हो, खुशहाल हो और दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करे। भगवान राम की कृपा सब पे बनी रहे।
तो बात करांगे जी ऐलनाबाद इलेक्शन के बारे में, क्योंकि आप भी वहाँ थे और हमने भी करीबन एक महीना वहाँ पर बिताया है। तो जीत काफ़ी छोटी रही है जी, पहले तो उसका बारे में बताओ।
जहाँ तक सवाल है ऐलनाबाद के उपचुनाव का, और आपने कहा कि जीत का अंतर बहुत कम रहा। वैसे तो जीत जीत होती है, हार हार होती है, परंतु जीतने वाले ने किन्हीं मुद्दों को लेकर को के विधानसभा से इस्तीफा दिया था। ये कहकर के विधानसभा छोड़ दी थी कि कृषि के काले कानून हैं और किसानों के इस आंदोलन में शरीक होना है तो किसान यूनियन ने ये कहा था कि वो पहले अपने पदों से इस्तीफ़ा दें और फिर हमारे आंदोलन में आएँ। और किसान भी कोई शौक से नहीं, किसानों को भी ये भय सता रहा है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं रहेगा, मंडियां ख़त्म हो जाएंगी, कालाबाजारी बढ़ेगी, गरीब के राशन पर डाका डलेगा, बेरोजगारी बढ़ेगी, ना कोई अपील होगी ना कोई दलील होगी। इन सारे मुद्दों को लेकर के आज 11 महीने हो गए कि किसान, बच्चे, बूढ़े और जवान आज दिल्ली के बॉर्डर्स पे और टोल प्लाजाओं पे बैठे हैं। और अभय सिंह चौटाला ने इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कि 700 से ज़्यादा जानें चली गई और फिर लोगों ने ही फैसला कर दिया कि वही चुनाव लड़ें और चुनाव लड़ कर के जनादेश लें कि काले कानून ये किसानों के खिलाफ हैं या किसानों के हक के हैं। इसमें एक तरफ तो ये कहने वाले लोग जो ये गलत हैं, किसान विरोधी हैं, काले कानून हैं, वो अभय सिंह चौटाला के साथ खड़े थे। परंतु इसमें कुछ कुछ राजनीतिक बातें और भी हो रही थी। कुछ लोग ये सोचते थे कि अगर आईएनएलडी यहाँ पे हार जाती है तो सदा सदा के लिए ये ख़त्म हो जाएगी। उनके पारिवारिक मसले भी थे। एक परिवार ये चाहता था अभय सिंह चौटाला हारें तो इससे पीछा छूटे और इस विचारधारा के लोग उनके साथ फिर लग जाएं। उन्होंने पूरा जोर आजमाइश किया और इसी के साथ जन बल जहां अभय सिंह चौटाला के साथ था तो धन बल उनके साथ था। और इसमें तीन पार्टियां का लगी हुई थी, तीन पार्टियों के उम्मीदवार थे, जैसे हलोपा था, उसके साथ भारतीय जनता पार्टी थी और जेजेपी थी, और एक अदृश्य ताकत और भी थी जो दिखाई नहीं दे रही थी, और वो आपने भली प्रकार पहचान भी ली होगी। मुझे कहने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि आज चर्चे इस बात के ही हैं कि ये अंतर कम क्यों रहा? केवल राजनीति में अगर विश्लेषण करते हैं कि वोट लेने वाले ने जो सेकंड पोजीशन प्राप्त की है तो वो वोट कहाँ से आ गए, तो उसके ऊपर ये साफ झलकता है कि इनकी पारिवारिक प्रभाव था और खुद कैंडिडेट के परिवार का भी प्रभाव वहाँ पे मैं ये मान के चलता हूँ, क्योंकि चाहे ठीक है दोस्त तो उनके बड़े भाई का होगा, उनके ऊपर तो इल्ज़ाम था, परंतु गोविंद कांडा पे इल्ज़ाम नहीं थे, जिसकी वजह से लोगों ने उसको इस प्रकार से सोचा कि हमारी सारी समस्याओं का समाधान ही गोविंद कांडा है। इस वजह से सरकार में शामिल होना चाहा और पैसा भी चला, जिसकी वजह से ये इतने वोट मिले। और तीसरी बात यह है कि जिस पार्टी ने अच्छी पोजीशन लेनी चाहिए थी, कांग्रेस पार्टी ने अच्छे वोट बटोरने चाहिए थे, उन्होंने वोट बटोरे नहीं बल्कि अपनी फजीती करवाई है। और ये लगता था, आप जैसे पत्रकारों ने, छायाकारों ने ये बात कह भी दी थी कि लगता है कि कांग्रेस पार्टी इतना स्कोर नहीं कर सकेगी और वो आज चुनावी दंगल से बाहर नज़र आती है। परंतु वो फिर भी नहीं संभले, उनकी आपस की पार्टीबाजी की वजह से, एक दूसरे को नीचा दिखाने की वजह से, टांग खिंचाई होने की वजह से उनके उम्मीदवार की, कांग्रेस के उम्मीदवार की जमान जब्त होगी। जमान जब्त होने की वजह से जो स्कोर उन्हें करना चाहिए था कांग्रेस पार्टी ने, वो नहीं किया और जिसकी वजह से बीजेपी को इतनी वोट वहाँ मिली।
जीत के बाद में जब अभय सिंह चौटाला से इस बारे में पूछा गया तो सीधा तौर पर कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया और हुड्डा पर निशाना साधते हुए गया कि मैं हुड्डा से पूछूँगा कि उसने ये बात क्यों कही कि गोविंद कांडा और जो गोपाल कांडा वो मेरे दोस्त हैं।
ये तो चुनाव लड़ने वाला ज़्यादा जानता है, मैं नहीं जानता कि उन्होंने ये बात क्यों कह दी या कहने वाला जानता है, परंतु इस बात के चर्चे हैं, कोई कहे या ना कहे, कि एक सभा चल रही है, एक कैंडिडेट के पक्ष में चुनाव प्रचार करने के लिए आप आए हैं और आप अपने दोस्ती के बातें दूसरी पार्टी के लोगों के साथ बता रहे हैं, इन बातों को कौन पूछ रहा था उनसे? इनको अनावश्यक बातों को कहना मैं समझता हूँ कि ठीक नहीं था। और इसमें अभय सिंह चौटाला भली प्रकार जानते हैं कि किस प्रकार से वोटों में भारतीय जनता पार्टी की इजाफा हुआ और उन्होंने जो बात कही होगी उसका प्रश्न आप उनसे ही पूछना, पर मुझे भी कुछ कुछ बात ये लगती है।
है तो जब भी जिक्र आपके साथ में किसी का भी होता है पत्रकार वार्ता में, आप एक शब्द का इस्तेमाल करते हो कुलद्रोही का, जबकि कुछ दिन पहले एक बड़े नेता ने यही कहा था पौवा पौवा गैंग, तो इस तरह के शब्दों का इजाद कैसे हुआ सर?
हमारे मित्र जयप्रकाश जी ने उनको ये कहा उनके ने जब कहा था, जब शराब घोटाला हरियाणा सरकार के माथे पे लग चुका था और उसकी फाइल दब चुकी है, जबकि जांच अधिकारियों ने तो वो रिपोर्ट भी दे दी। और इसका मुख्य कारण ये भी है कि उन्हीं के महकमे में चाहे शराब घोटाला हो, धान घोटाला हो, चाहे रजिस्ट्री घोटाला हो, चाहे पंचायतों के फंड का घोटाला हो, चाहे सफाई घोटाला हो, और चाहे आप एक मामले को पूरे तौर से बेसंग कह दें कि आज पीडब्ल्यूडी के ठेकों में पहले से ही बुकिंग हो जाती है, बड़े घोटाले को अंजाम दिया जाता है। दो चार ठेकेदारों को या ऐसी धमका देते हैं और कह देते हैं कि आपने तो दिखावा मात्र ही, केवल छलावा मात्र ही ई टेंडरिंग में हिस्सा लेना है, नहीं तो देना तो फलां आदमी को है, पहले से ही पैसे लेकर के बुक हो जाते हैं। यानी कि सारे घोटाले उनके उसमें क्यों हो रहे थे? और फिर आपको पता ही है, मैंने जो बात कही थी, मैं आज भी अडिग हूँ और ये बात पूरे हरियाणा में सारे में ये साबित भी हो चुकी है। जो लोग कहते थे कि ये मेरा चुनाव है मुख्यमंत्री जी, अगर आपका चुनाव है तो आप हार गए, आप उप मुख्यमंत्री बने क्यों बैठे हो, इस्तीफा दे दो। और ये मान लो कि हरियाणा प्रदेश की जनता ने जो जनादेश दिया है, इन काले कानूनों के खिलाफ दिया है। वो चाहते हैं कि एमएसपी का कानून बने, वो चाहते हैं कि ये तीन काले कानून वापस हों। और ये कोई अभय सिंह चौटाला की अकेले की जीत नहीं हुई, ये देश के किसानों का झंडा ऐलनाबाद में फहराया है।
तो कल जींद में दुष्यंत चौटाला जी आए थे, वहाँ भाग सिंह छात्र के वहाँ पर उसका डिनर भी था, लेकिन किसान विरोध के लिए पहुँचा था। काफ़ी जद्दोजहद के बाद में किसानों ने वहाँ से उनको विरोध के दौरान निकाला। ग्यारह महीने के बाद में आए थे।
जहाँ तक सवाल है उनका आने का और किसानों का विरोध करने का, किसानों ने तो ये फैसला ले ही रखा है कि जहाँ भी भारतीय जनता पार्टी और जजपा के नेता आएंगे वो विरोध करेंगे, और उसी संदर्भ में उन्होंने विरोध किया है। उनका विरोध ठीक है किसानों का, हम तो किसानों के समर्थन में हैं और हम इस देश के लोगों के भी समर्थन में हैं। जहाँ कृषि के काले कानून हैं उसके लिए किसान संघर्ष कर रहे हैं और उन्होंने ये फैसला संयुक्त किसान मोर्चा ने लिया हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी और जेजेपी और उनके एलीज कहीं भी आएंगे हम उनका विरोध करेंगे। हम इस देश की जनता के साथ हैं और किसानों के साथ हैं। इस देश को आज जो कहते थे हम चौकीदार हैं इस देश के, हम पहरेदार हैं, ये कहते थे हम ना खाएंगे ना खाने देंगे, आज वो रेलें बेच रहे हैं, आज हवाई जहाज़ बेच रहे हैं, आज बंदरगाहें बेच रहे हैं, आज बीमा कंपनियों को बेच रहे हैं, आज बीएसएनएल को बेच रहे हैं। आज कोई इदारा बचा ही नहीं। ये ठान ली है कि बड़े बड़े उपक्रम बेचे जाएंगे और पैसा अर्जित किया जाएगा। आज देश की ये धरोहरें हैं, दौलतें हैं, इनको इस प्रकार से बेचा जा रहा है और किसानों के ऊपर कहर ढाए जा रहे हैं। आप समझते होंगे इस बात को भली प्रकार, जहाँ कृषि के तीन काले कानून बनाए कि मंडियाँ ख़त्म हो जाएंगी, एमएसपी नहीं रहेगा, बेरोज़गारी बढ़ेगी, गरीब के राशन पर डाका डलेगा, ब्लैक मार्केटिंग बढ़ेगी, वहीं पे इस प्रकार के कानून भी बनाए गए। हरियाणा सरकार ने के ज़मीन अधिग्रहण का जो कानून बनाया उसमें सत्तर प्रतिशत किसानों की सहमति ज़रूरी थी, उसे भी ख़त्म कर दिया। और सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल लेकर के आए, जिसके अंदर प्रांतीय सरकारों को, किसानों को, मज़दूरों को, गरीबों को किसी प्रकार से सब सब्सिडाइज रेट के ऊपर बिजली देने का कोई अधिकार नहीं छोड़ा। और इसी प्रकार से इन्होंने पीछे आपने ये खूब पता ही होगा कि पराली प्रबंधन के लिए, वायु गुणवत्ता बनाए रखने के लिए कोई घास फूस फूकेगा, कोई पराली फूकेगा, तो ये इस प्रकार का लेकर के आगे थे कि एक करोड़ रुपये जुर्माना और दस साल की कैद होगी। तो इन सारे मुद्दों से लगता है कि किसान को बहुत तंग किया जा रहा है। कहीं बाजरे का एमएसपी मिला नहीं, कहीं धान का एमएसपी मिला नहीं, डीएपी खाद नहीं, टाइम पे बिजली नहीं, इतनी महंगी बिजली है, पेट्रोल के रेट बढ़ रहे हैं, डीजल के रेट बढ़ रहे हैं, रसोई गैस बढ़ रही है, सीमेंट सरिया लोहा, महंगाई आसमान को छू रही है। हरियाणा प्रदेश में बेरोज़गारी दर गांव में पैंतीस प्रतिशत की हो गई है। आज ये सारे मुद्दे हैं, बेकारी है, बेरोज़गारी है, कानून व्यवस्था ठप है, आज मुंह बाएं खड़ी हैं और इस मामले की मोहर ऐलनाबाद की जनता ने लगाई।
तो कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से भी ये बात आवे है कि अगर किसान आंदोलन का इतना असर होता तो हम तीसरे पर होते, न कि दूसरे पर, और हम जीत का मार्जिन कोई ज़्यादा नहीं है। इससे साबित हुआ है कि कृषि कानूनों का जो असर है वो ऐलनाबाद में काफ़ी कम देखने को मिला।
ऐलनाबाद के रिजल्ट से उत्साहित होकर के तो जींद में आए थे श्रीमान जी, तो उनको पता लग गया होगा कि किसान आंदोलन कितना है कि नहीं है, थर्मामीटर लगा के देख लिया होगा। जो लोग ये दावा करते हैं कि किसान आंदोलन का कोई असर नहीं था और मार्जिन कम रहा, प्राय उपचुनाव जब होते हैं वो सरकारें जीतती हैं, जिनकी सत्ता होती है वही जीता करते हैं। बहुत ही दुर्भाग्य है कि हरियाणा में एक ऐसी सरकार है, दो उपचुनाव हुए, दोनों ही हार गई और फिर भी पीठ थपथपा रहे हैं। इनकी तो लोकप्रियता उपचुनाव हारने से बनती है। ये इस बात को पैमाना मान बैठे। पैमाना ये होता था, कभी सरकारें हमेशा ये सोचती थी कि उपचुनाव तो किसी भी सूरत में नहीं हारा जाएगा और हारती भी नहीं थी। ये तो कौन चौधरी देवीलाल के नाम पे, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के नाम पे, अभय सिंह चौटाला के नाम पे ही है कि सरकारों के खिलाफ, सरकारों के होश उड़ा करके उनकी छाती पे पांव रख करके हमेशा उपचुनाव इन्हीं ने जीते हैं ज़्यादातर।
तो अंत में आप जनता से क्या कुछ मैसेज छोड़ोगे जी?
मैं आज भी जनता से यही कहना चाहूँगा कि प्रदेश के अंदर जिस प्रकार का माहौल है, इसे जानिए, समझिए और जागिए कि आज प्रदेश में कानून व्यवस्था चौपट हो गई है, बेरोज़गारी बढ़ रही है और महंगाई आसमान को छू रही है। ऐसे माहौल में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। जो लोग कहते थे जीरो टॉलरेंस की, आज तहसीलों में, थानों में, हर जगह, हर ऑफिस में आज लूट मची हुई है। इनके विधायक, इनके मंत्री सब में संलिप्त हैं। जो लोग मंथली लेते थे, आज डेली का प्रचलन इन्होंने कर दिया और दोपहर पहल और दोपहर बाद का भी हिसाब करने लगे हैं। आज भ्रष्टाचार चरम सीमा पे है, जिसकी दुआई ये देते थे कि हमारे राज्य में भ्रष्टाचार ख़त्म हुआ है, चाहे आप कहीं चले जाना, कोई काम अगर कोई पहले पाँच हज़ार में बनता था, अब वो पचास हज़ार में बनता है। महंगा महंगाई जहाँ बढ़ी, उसके साथ इनकी रिश्वतखोरी भी इतने गुना बढ़ गई।
धन्यवाद जी। तो ये हमारे साथ में रामपाल माजरा जी थे और काफ़ी विचार जाने आपने, जो अपनी राय है वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे और इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।